नमस्कार सर, मेरा नाम राजू है। एक व्यक्ति ने मुझे बोला, इसके पास तो ना घर है ना कुछ है, ज़मीन पे पतरा डाल के सोते हैं क्या? तो मैं उनसे पूछना चाहता हूँ कि भैया हाँ, मैं तो ज़मीन पे पतरा डाल के ही सोता हूँ, आप कैसे जान गए ये चीज़? मैं सुबह सात बजे से नौ बजे तक धूप में बालकनी में पतरा डाल के ही सोता हूँ और मुझे आश्चर्य है कि ये चीज़ आप कैसे जानते हैं। जो मैं फ्लैट रेंट पे लिया हूँ थ्री बी एच के, उसके बालकोनी में मैं रोज सात से नौ पतरा डाल के धूप में सोता हूँ। और जब भी Chandigarh Zirakpur में बारिश होती है, मैं साइकिल निकाल के चार चक्कर लगाने लगता हूँ। और आज के डेट में मैं किसी जॉब पे नहीं जाता हूँ, मैं अपना मालिक खुद ही हूँ। फोर्सफुली मुझे कोई काम करने नहीं जाना पड़ता है। ये वीडियो मैं इसलिए बनाता हूँ क्योंकि मुझे ये करने में मजा आता है। जो नॉलेज मैंने 15-16 साल में गेन किया है वो मैं लोगों को बता रहा हूँ। फिर कहते हैं कि यूट्यूब से पैसा आ रहा होगा। भाई 2013 से लेके 2021 तक आठ साल बीत गए, लगभग पच्चीस सौ रुपये मेरे यूट्यूब अकाउंट में दिखता है, जिसको मैंने रिडीम भी नहीं किया है। जो लोग ये सोचेंगे ना कि यूट्यूब में पैसा कमाने जाऊंगा, वो पैसा कभी नहीं बना सकते हैं। फ्रस्ट्रेट होके आप बाहर आ जाएंगे। लेकिन आपका पैशन है तो आपको वो आगे तक ले जा सकते हैं। मेरा पैशन है तो मैं वीडियो उसमें डालता हूँ और ऑल India से मुझे फ़ोन आ रहा है कि आप अच्छा काम कर रहे हैं और इसी में मुझे तसल्ली मिलता है। मैं अपने घर का खर्चा जोड़ रहा था तो लगभग नब्बे हज़ार से एक लाख रुपया पर मंथ का खर्च होता है, जबकि मैं पिछले 20 साल से रेंट पे रह रहा हूँ और आने वाले 10 साल तक मैं रेंट पे ही रहूंगा। 20 साल टोटल रेंट पे रह चुका हूँ और मैं ये कैलकुलेट किया हूँ कि आने वाले 10 साल तक भी मैं रेंट पे ही रहूंगा। और ये सुनहरे शब्द मैंने राकेश झुनझुनवाला साहब से सुना था कि इसमें कोई बुराई नहीं है कि 20, 25, 30 साल आप रेंट पे रहिए और अपने मेहनत के पैसे को फाइनेंशियल मार्केट में इन्वेस्ट करते रहिए, इन्वेस्ट करते रहिए और तब तक इन्वेस्ट करते रहिए जब तक 10-15% पैसा फेंक देने से आपको घर और फ्लैट हो ना जाए। आपको इस पे मैं एक छोटा सा कैलकुलेशन दिखाता हूं कि मैंने क्या सोचा था आज से 15 साल पहले कि मान लीजिए आज की डेट में कोई व्यक्ति शहर में जॉब करने के लिए जाते हैं, नौकरी लगता है, जीवन यापन करना शुरू करते हैं और 25 लाख का उनके मन में आता है कि मैं एक फ्लैट खरीद लेता हूं और उसमें रहना शुरू करता हूं। तो 25 लाख का फ्लैट ना खरीद के आने वाले 30 साल तक वो रेंट पे रहें, 5,000, 7,000, 8,000, 10,000 के रेंट पे रहें, थोड़ा सा कंप्रोमाइज करके रहें और 25 लाख को इन्वेस्ट करके छोड़ दें, 12% के रेट से पैसा बनता है 7 करोड़ 48 लाख रुपया। जबकि उनका म्यूचुअल फंड पोर्टफोलियो अगर 13% का रिटर्न डिलीवर करे तो पैसा बनता है 9 करोड़ 77 लाख रुपया। आपके जिंदगी में 1 करोड़, 2 करोड़, 4 करोड़ नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि हमने कैलकुलेट नहीं किया और ये कभी सोचा भी नहीं कि इतना पैसा हो सकता है। जब तक आप सोचेंगे नहीं तो ये पैसा बन ही नहीं सकता है। मैंने ये सोचा था तो मेरे जिंदगी में वो पैसा हो गया। आप सोचेंगे नहीं तो बनेगा कैसे? आपको अगले दिन घर में इडली डोसा खाना है तो आप उसके लिए सोचते हैं तो इडली डोसा का प्रिपेयर करते हैं तो अगले दिन इडली डोसा बन जाता है। आप सोचेंगे कि मुझे रोटी चावल खाना है तो रोटी चावल ही बनेगा ना।
आप अगर ये सोचेंगे तो आपकी ज़िंदगी में यही बनेगा, आप नहीं सोचेंगे तो ज़िंदगी में कभी नहीं बनेगा। आपको म्यूचुअल फंड के बारे में और कोई सवाल जवाब है तो आप मेरे नंबर पे मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। मुझसे जुड़ने के लिए लिंक में जाके आप म्यूचुअल फंड का अकाउंट ओपन करने के बाद आप मुझसे पूछ सकते हैं कि राजू भैया कहाँ कहाँ म्यूचुअल फंड का शुरुआत करना चाहिए। एक बार अकाउंट ओपन हो जाए फिर आप मुझसे लाइफ टाइम जुड़ सकते हैं। मेरे ऐप और मेरे एडवाइस का लाइफ टाइम कोई चार्जेज नहीं है। वीडियो अच्छा लगे तो आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर शेयर करें। जो लोग मुझे यूट्यूब और फेसबुक पे देख रहे हैं, इस संडे में 10 बजे गूगल मीट पे लाइव हो रहा हूँ। यहाँ पे आप मुझसे जुड़ के आप अपना सारा क्वेरी सॉल्व करा सकते हैं और म्यूचुअल फंड का जर्नी आगे स्टार्ट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.